प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे G Ko ग kab padhte hai, G Ko ग kab padhte hai। देखिए और समझते हैं। यदि किसी शब्द में जी के बाद, यदि किसी शब्द में जी के बाद ए ओ यू, जी के बाद ए ओ यू अथवा कोई व्यंजन हो, कोई भी व्यंजन हो तो वहाँ पर G Ko ग पढ़ा जाएगा। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द में जी के बाद ए ओ यू अथवा कोई व्यंजन हो तो वहाँ पर G Ko ग पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए हम लेते हैं, देखिए उदाहरण के लिए आपके सामने लिखा है जी ए एम ई, अर्थात यदि जी के बाद कोई व्यंजन अथवा ए ओ यू इनमें से कोई भी हो तो वहाँ पर G Ko ग पढ़ा जाएगा। देखते हैं जी के बाद ए है जो कि हमारे इस नियम का पालन करता है, तो G Ko ग पढ़ा जाएगा। तो इसका संपूर्ण उच्चारण होता है गेम। यह भी आपको पता है, हमने कहा था ए के उच्चारण के नियम हमने आपको बताए थे, इसलिए यहाँ पर ए का उच्चारण ए हो रहा है, एम का उच्चारण म हो रहा है, तो तब इसका संपूर्ण उच्चारण गेम हो जाता है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर जी के बाद आर है तो हमें पता है कोई व्यंजन हो तो हम G Ko ग पढ़ेंगे। आर ए को ग्रेप्स, ग्रेप्स, इसका संपूर्ण उच्चारण ग्रेप्स होता है। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में जी के बाद ए ओ यू तथा कोई भी व्यंजन हो तो G Ko ग पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए आपके सामने है गेम और ग्रेप्स। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.